दोस्तों, एक यूरोपीय देश है आयरलैंड। आयरलैंड के डबलिन शहर में इस वक्त हिंसा की आग भड़क रही है और यह आग ऐसी भड़की है कि इसने पूरे आयरलैंड को अपनी चपेट में ले लिया है। दंगाई सड़कों पर निकलकर दंगा कर रहे हैं, गाड़ियों में आग लगा रहे हैं, शॉपिंग मॉल को लूट रहे हैं, दुकानों में तोड़फोड़ कर रहे हैं। हालात ऐसे हो गए हैं कि सेना को बुलाना पड़ गया है। आखिर ये सब क्यों हुआ? आयरलैंड के अंदर ये हिंसा की आग कैसे भड़की? दरअसल पूरा मामला 23 नवंबर का है। 23 नवंबर को एक स्कूल के बाहर एक शख्स ने चाकू से तीन बच्चों, एक महिला समेत पांच लोगों पर हमला कर दिया। सभी की हालत काफी गंभीर है। पांच लोगों पर चाकू से हमला होने के बाद पुलिस ने हमलावर को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन डबलिन शहर के अंदर हिंसा भड़क गई और इस हिंसा को भड़काने का काम दक्षिणपंथी ग्रुप ने किया। दक्षिणपंथी ग्रुप यूरोपीय देशों में उनको कहा जाता है जो ज़्यादातर इस्लाम के अगेंस्ट होते हैं, जो इस्लाम और मुसलमानों से नफरत करते हैं उनको धुर दक्षिणपंथी ग्रुप कहा जाता है यूरोपीय देशों में। तो आयरलैंड के डबलिन शहर में दक्षिणपंथी संगठनों ने बुरी तरह से हिंसक प्रदर्शन शुरू कर दिए, दुकानों में तोड़फोड़ शुरू कर दी, पुलिस के साथ भी मारपीट करना शुरू कर दी, बसों में, कारों में आग लगाना शुरू कर दी। तो ये जो हिंसा की आग भड़की है आयरलैंड के अंदर, ये आयरलैंड के दक्षिणपंथी संगठनों की तरफ से भड़काई गई है। आखिर ये हिंसा क्यों भड़की? चाकू तो एक शख्स ने मारा था, लेकिन उसके बाद आयरलैंड के ही लोगों ने आयरलैंड को जलाना शुरू क्यों कर दिया? दरअसल जिस शख्स ने चाकू से हमला किया वो अल्जीरिया मूल का एक मुस्लिम बताया जा रहा है। पुलिस ने इसको अरेस्ट कर लिया है और उसके बाद पुलिस ने बयान दिया कि इस शख्स की दिमागी हालत ठीक नहीं है और इसी के चलते हुए उसने इस तरह से पांच लोगों पर हमला कर दिया। लेकिन आयरलैंड के जो दक्षिणपंथी संगठन है वो सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करते हुए इस तरह से पूरे शहर में आगजनी कर रहे हैं। इन लोगों का कहना है कि ये आयरिश सरकार इन आप्रवासियों को अपने देश में लगातार जगह दे रही है और यही लोग हमारे यहाँ पर आकर इस तरह के हमले कर रहे हैं। आपको बता दें, आयरलैंड के अंदर मिडिल ईस्ट के बहुत सारे आप्रवासी रहते हैं, शरणार्थी भी इनको कह सकते हैं, और आयरिश सरकार इनको आराम से वहां पर रहने की जगह देती है। ये बात वहां के दक्षिणपंथी संगठनों को पसंद नहीं आती है। मिडिल ईस्ट के ज़्यादातर मुसलमान ही हैं, अल्जीरिया के काफ़ी लोग आयरलैंड के अंदर रहते हैं, तो ये बात उन लोगों को पसंद नहीं आती है। तो 23 तारीख को जब ये हमला हुआ उसके बाद इन दक्षिणपंथी संगठनों को एक मौका मिल गया और पूरे आयरलैंड को अभी ये जलाने की कोशिश कर रहे हैं। सरकार से कह रहे हैं कि तुरंत इन लोगों को अपने देश से बाहर निकाल दो। मेरे दोस्तों, दुनिया में कहीं पर भी इस तरह की कोई घटना होती है और अगर नाम मुस्लिम वाला सामने आ जाए तो हमारे यहाँ की मीडिया और दुनिया के तमाम मीडिया आतंकी एंगल निकालने में लग जाती है। मुस्लिम नाम है तो आतंकी एंगल की जांच होती है, वहीं अगर किसी दूसरे धर्म का होता है तो उसको पकड़ के जेल में डाल दिया जाता है और उसको हमलावर बताया जाता है।
अमेरिका के अंदर आए दिन गोलीबारी होती रहती है, कोई भी बंदूक लेकर बाहर निकलता है और लोगों की जान ले लेता है, लेकिन उसको हमलावर बताया जाता है, उसको आतंकी नहीं कहा जाता है। लेकिन जहां पर भी नाम थोड़ा सा मुस्लिम का जुड़ जाता है तो फिर आतंकी कनेक्शन निकालना शुरू कर देती है हमारी मीडिया। फिलहाल पुलिस ने जिस हमलावर को गिरफ्तार किया है वो अल्जीरिया मूल का अप्रवासी है और मुस्लिम है, लेकिन पुलिस ने कहा है कि इसकी दिमागी हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं है, इसका मानसिक संतुलन खराब है और इसी के चलते हुए इसने इस तरह का हमला किया है। अब इस घटना पर Israel को भी बोलने का मौका मिल गया। ये एक बड़ा पत्रकार है Israel का, ये लिखता है कि कट्टरपंथी अप्रवासियों ने डबलिन में पुलिस की कारों में आग लगा दी और दुकानें लूट ली। आग कौन लगा रहा है, दुकानें कौन लूट रहा है, मैंने आपको अभी बताया है। Ireland यूरोप में सबसे अधिक हमास समर्थक देशों में से एक रहा है, यानी इसका कहना है कि Ireland में सबसे ज्यादा हमास के समर्थक हैं। इस सप्ताह एक प्रवासी ने बच्चों सहित पांच लोगों को चाकू मार दिया। जब आप कट्टरवाद का तुष्टिकरण करते हैं तो आपको कट्टरवाद मिलता है। तो इस पर Israel को भी बोलने का मौका मिल गया है। लेकिन इस वक्त जो हिंसा हो रही है, ज़्यादातर हिंसा दक्षिणपंथी संगठनों की तरफ से ही की जा रही है और ये मांग कर रहे हैं वो सरकार से कि इन अप्रवासियों को तुरंत यहाँ से निकाल दिया जाए। डबलिन शहर को जो जलाया जा रहा है वो प्रदर्शनकारियों की तरफ से जलाया जा रहा है और वो अपनी मांग रखते हुए इस तरह के प्रदर्शन कर रहे हैं। फिलहाल ये खबर इस वक्त काफ़ी चर्चा में थी जो मैंने आपके सामने रखी। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देश दुनिया की सभी खबरें बहुत आसान भाषा में बताई जाती हैं।